madhyapradesh में अब कक्षा सातवीं में पढ़ाई करने वाली बच्ची के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोपी ने घर का दरवाजा बंद कर बच्ची के साथ जबरदस्ती और दुष्कर्म किया। घटना के बाद आरोपी ने बच्ची को डराया धमकाया।
ये घटना नेमावर थाना के नवल गाँव की है, जहाँ एक नाबालिग बच्ची अपने नाना नानी के साथ रहकर सरकारी स्कूल में पढ़ाई कर रही है। शनिवार को बच्ची के नाना नानी उसे घर पर अकेला छोड़कर नर्मदा स्नान के लिए गए थे। बच्ची घर पर अकेली थी, जिसके बाद गाँव का ही रहने वाला एक युवक साधु उर्फ जगदीश मीणा बच्ची को घर पे अकेला देखकर उससे पानी मांगने के बहाने घर आ गया और घर में घुसकर अंदर से दरवाजा बंद कर बच्ची के साथ जबरदस्ती दुष्कर्म किया। घटना के बाद आरोपी ने बच्ची को डराया, धमकाया कि अगर उसने ये बात किसी को बताई तो उसे जान से मार देगा। डरी सहमी बच्ची ने घटना की जानकारी मोबाइल से अपने नाना नानी को दी। घर आने पर मामा ने बच्ची के साथ इसकी शिकायत स्थानीय पुलिस थाने में दर्ज कराई। पुलिस ने बच्ची का मेडिकल कराया। मेडिकल रिपोर्ट के बाद पुलिस ने आरोपी जगदीश मीणा के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे हिरासत में ले लिया है।
उसने उसके साथ बदतमीजी करने लगा, छेड़छाड़ करने लगा। पीड़िता ने उसका विरोध किया तो उसने डराया, धमकाया और ज़बरदस्ती पीड़िता के कपड़े उतार कर उसको पलंग पर लेटा दिया और उसके साथ गलत कार्य किया गया। पीड़िता की रिपोर्ट पर हमारे द्वारा जो आरोपी युवक है जगदीश मीणा जगदीश मीणा के खिलाफ तीन सौ छिहत्तर सहित पाक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। एफआईआर के बाद हम लोग तुरंत एक टीम बनाई हम लोगों ने वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशानुसार और तत्काल ग्राम नवलगांव गए, जहाँ पर युवक रहता था। युवक उसके घर पर नहीं मिला, जहाँ पर खेत में काम करता था वहाँ पर भी नहीं मिला। हमारी टीम सक्रिय हुई, जगह जगह उसको तलाश किया तो आरोपी जो युवक है उसके घर के पीछे छुपा हुआ बैठा था, जिसे हमारी टीम ने घेराबंदी कर हिरासत में लिया। हिरासत में लेकर उसको हम लोग थाने पर आए हैं और जहाँ से उसकी लिखा पढ़ी कर उसे माननीय न्यायालय पेश किया जाएगा।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।